गुड मॉर्निंग एवरीवन बेटा, आज हम लोग मैथ्स में अल्टरनेट नंबर और मल्टीप्लाई का क्या करेंगे? रिवीजन करेंगे, ठीक है? आप लोग को पता है ना अल्टरनेट नंबर में हम लोग कैसे करते हैं? जो भी नंबर यहाँ पे राइट है, वो एक एक नंबर छोड़कर लिखा हुआ है। जैसे देखिए ट्वेंटी सिक्स नेक्स्ट ट्वेंटी सेवन को क्या किया गया है? लेफ्ट कर दिया गया है। उसके बाद राइट है बेटा ट्वेंटी एट ट्वेंटी एट के बाद ट्वेंटी नाइन लेफ्ट है, यहाँ पे थर्टी राइट है। तो आपको भी क्या करना है, एक नंबर को लेफ्ट करना है और उसके बाद वाला नंबर को आपको यहाँ राइट करना है। और इस ऐसे जो हम लोग नंबर को अरेंज करते हैं, एक एक नंबर छोड़ कर लिखते हैं, उसको ही हम लोग क्या बोलते हैं, अल्टरनेट नंबर। तो देखिए, आप थर्टी के बाद क्या आता है, थ्री ज़ीरो थर्टी के बाद आता है थर्टी वन। आपको यहाँ पे थर्टी वन राइट नहीं करना है, आप क्या राइट करोगे, थ्री टू थर्टी टू। और नेक्स्ट अल्टरनेट नंबर क्या हो जाएगा, थर्टी टू के बाद थर्टी थ्री जो आपको लेफ्ट करना है, नेक्स्ट अल्टरनेट नंबर हो जाएगा thirty four. Twenty six, twenty eight, thirty, then thirty two and thirty four. इसका क्या हो जाएगा, अल्टरनेट नंबर। बस आपको याद ये रखना है कि आपको जो भी नंबर राइट है उस नंबर के आगे वाला नंबर को छोड़ देना है और उसके बाद वाले नंबर को आपको यहाँ पर राइट कर देना है। फिर नेक्स्ट स्टेप में बेटा उसके आगे का नंबर आप लेफ्ट करोगे और नेक्स्ट नंबर आपको राइट करना है। तो देखिए thirteen, fifteen and seventeen. Seventeen के बाद यहाँ पे आप क्या राइट करोगे, एटीन को आपको लेफ्ट करना है, आप यहाँ पे राइट करोगे नाइनटीन। नाइनटीन के बाद जो नेक्स्ट अल्टरनेट नंबर होगा बेटा ट्वेंटी लेफ्ट हो जाएगा, तो नेक्स्ट अल्टरनेट नंबर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी वन। ओके बेटा, नेक्स्ट है forty one, forty three and forty five. अब देखिए फोर्टी फाइव के बाद आता है फोर्टी सिक्स, उसको आपको लेफ्ट करना है, तो यहाँ पे आपको राइट क्या करना है, फोर्टी सेवन। फोर्टी सेवन के बाद फोर्टी एट को फिर से लेफ्ट कीजिए, उसको छोड़ दीजिए और नेक्स्ट नंबर राइट करेंगे फोर नाइन फोर्टी नाइन। नेक्स्ट देखते हैं fifty two, fifty four and fifty six. Fifty six के बाद फिफ्टी सेवन को लेफ्ट करेंगे और आप राइट करोगे यहाँ पे five eight fifty eight. Fifty eight के बाद बेटा फिफ्टी नाइन, उसको आपको लेफ्ट करना है, छोड़ देना है और नेक्स्ट नंबर हो जाएगा सिक्स जीरो सिक्सटी। लास्ट में देखिए twenty one, twenty three and twenty five. Twenty five के बाद ट्वेंटी सिक्स को लेफ्ट करेंगे, आप यहाँ राइट करोगे टू सेवन ट्वेंटी सेवन और नेक्स्ट अल्टरनेट नंबर हमारा हो जाएगा टू नाइन ट्वेंटी नाइन, क्योंकि आपको ट्वेंटी एट को लेफ्ट करना है, छोड़कर आगे वाला नंबर को राइट करना है। तो ये तो था बेटा अल्टरनेट नंबर। सबको अच्छे से समझ में आ गई है ना? इसको आप लोग को खुद से बनाना है। अब चलिए देखते हैं मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई आप लोगों को कैरी वाला मैंने बताया था, तो इसमें से मैं कुछ मल्टीप्लाई आपको बता देती हूँ और बाकी जो भी नीचे का मल्टीप्लाई है वो आप खुद से बनाइएगा। तो चलिए देखते हैं। फर्स्ट में है थर्टीन इंटू फोर। मल्टीप्लाई का साइन आप लोग याद रखिएगा बेटा, ऐसे होता है, ठीक है। अगर ये सीधा होता तो प्लस का साइन होता, उसको हम लोगों ने ऐसे उल्टा कर देंगे तो मोज हो जाएगा मल्टीप्लाई। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, मल्टीप्लाई बेटा तभी आप अच्छे से बना पाओगे जब आपको टेबल अच्छे से याद होगी, ठीक है। तो यहाँ देखिए थर्टीन इंटू फोर, थर्टीन को फोर से मल्टीप्लाई करना है। थर्टीन में आप देख रहे हो वन जो है बेटा टेंस प्लेस का डिजिट है और थ्री जो है वंस प्लेस का डिजिट है। आपको ध्यान देना है, सबसे पहले नीचे जो नंबर होता है उस नंबर से वंस प्लेस के डिजिट को मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। उसके बाद जो कैरी आएगा उसको टेंस प्लेस के ऊपर राइट करना है और उसके बाद बेटा नीचे वाले नंबर से टेंस प्लेस के डिजिट को मल्टीप्लाई करेंगे और कैरी का नंबर होगा उसमें आपको ऐड करना है। बस इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा तो कभी आपका रॉन्ग नहीं होगा। चलिए फोर का टेबल आपको कितने टाइम्स बोलना है, थ्री टाइम्स बोलना है। फोर थ्री जार, फोर वन jar four, four to jar eight, four three jar क्या हो जाएगा ट्वेल्व। ट्वेल्व का आप यहाँ क्या राइट करोगे टू, और वन कहाँ जाएगा आपका कैरी जाएगा। आप यहाँ पर टेंस प्लेस के डिजिट के ऊपर में राइट कर दीजिए। नेक्स्ट स्टेप में आपको फोर को, फोर का टेबल बेटा वन टाइम्स बोलना है, यहाँ वन नंबर है इसलिए आपको वन टाइम्स बोलना है। फोर वन जार फोर और उसमें बेटा कैरी वाला वन को ऐड करोगे, फोर प्लस वन करोगे तो क्या हो जाएगा बेटा फाइव। आप यहाँ राइट करेंगे five. Thirteen into four equal to क्या हो जाएगा फिफ्टी टू। नेक्स्ट देखते हैं सिक्सटीन इंटू थ्री, सिक्सटीन को थ्री से मल्टीप्लाई करना है। अब आप पहले क्या करोगे, थ्री को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। थ्री का टेबल आपको सिक्स टाइम्स पढ़ना है। थ्री वन जार थ्री, थ्री टू जार सिक्स, थ्री थ्री jar nine, three four jar twelve, three five jar fifteen, three six jar eighteen. Eighteen का आप यहाँ क्या राइट करेंगे एट, और वन कहाँ जाएगा बेटा कैरी जाएगा, जो आपको टेंस प्लेस के डिजिट के ऊपर राइट करना है। नेक्स्ट स्टेप में थ्री वन जार थ्री और उसमें आपको कैरी वाला वन ऐड होगा, थ्री प्लस वन आप जब करोगे तो क्या आ जाएगा four. Sixteen into three equal to four eight forty eight. Okay बेटा, अब नीचे जो भी नंबर है देखिए seventeen into two Twelve into five, fourteen into three, fourteen into four, sixteen into two and fifteen into two. ये सारे मल्टीप्लाई आप खुद से बनाएंगे, ठीक है। ये आपका मैथ का वर्क है। ओके बेटा, इसे आपको मैथ्स की कॉपी में बनाना है। Thank you, have a nice day.